प्राचीन भारतीय इतिहास में ऐसा कहा जाता है कि च्यवन ऋषि ने गहरी तपश्चर्या करके एक ऐसी दवाई बनाई जिसका इस्तेमाल करके च्यवन ऋषि फिर एक बार जवान हो गए हैं, जिसका नाम है च्यवनप्राश। दोस्तों, लेकिन ये च्यवनप्राश वह नहीं है जो बाजार में मिलता है, क्योंकि च्यवनप्राश का सबसे महत्वपूर्ण घटक है आंवला। और आजकल बाजार में जो च्यवनप्राश मिलता है वह अच्छी टेस्ट के लिए खजूर से बनाया जाता है, यानी मिलावटी होता है। लेकिन अगर आपको ओरिजिनल च्यवनप्राश बनाना है तो आपको आयुर्वेदीय संहिता में उसका रेफरेंस मिल जाएगा। दोस्तों, ये सब बताने का मेरा उद्देश्य यह है कि आंवला एक ऐसा नेचुरल फ्रूट है जिसके बहुत सारे फायदे हैं। आंवला एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसके पोषक तत्व एक नहीं बल्कि कई सेहत से जुड़ी परेशानियों से निजात दिलाते हैं। इसमें आपको पता ही होगा, इसमें विटामिन सी होता है और साथ ही एंटीऑक्सीडेंट, कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम और फ्लेवोनाइड्स भी होते हैं और साथ ही यह फाइबर से भी युक्त होता है। जैसे कई जरूरी पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में इसमें पाए जाते हैं। यह सभी पोषक तत्व शरीर को बीमारियों से दूर रखने के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं। लेकिन जब हम आंवले का सेवन खाली पेट करते हैं तो वह बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होता है। दोस्तों, यहाँ पर आज हम खाली पेट आंवले के सेवन के एक नहीं बल्कि छह महत्वपूर्ण लाभों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। नमस्ते दोस्तों, मैं doctor Rahul, allopathy general physician as well as Ayurveda expert from Mumbai, आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे YouTube channel doctor Rahul free family care में। हमारे चैनल पर हम आपको फैक्ट बेस्ड सही जानकारी प्रदान करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मुझे आशा है खाली पेट आंवला जूस पीने के ये फायदे जानकर आप भी इसे अपने रूटीन का हिस्सा बना लेंगे। खाली पेट आंवला जूस पीना एक सरल और सुरक्षित तरीका है जिससे आपके स्वास्थ्य में सुधार आ सकता है। आंवला, जिसे आंवला भी कहा जाता है, यह विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर से भरपूर होता है। यह जूस आपके शरीर को ताकत देता है और विभिन्न रोगों से बचाव करने में भी मदद करता है। वैसे तो खाली पेट आंवला जूस पीने के बहुत ही ज़्यादा फायदे होते हैं। पहले तो यह आपके पाचन को सुधारता है और खाना अच्छे से पचने में मदद करता है। दूसरे, यह शरीर के विषैले तत्वों को बाहर भी निकालता है, जिससे शरीर स्वच्छ और स्वस्थ रहता है। इसके अतिरिक्त आंवला जूस विटामिन सी का बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्रोत माना जाता है, जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में काफ़ी मदद करता है और साथ ही बीमारियों से लड़ने में भी यह सहायक होता है। यदि आप इसे रूटीन का हिस्सा बनाते हैं तो यह आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करता है। इसे नियमित रूप से पीने से आपका शरीर स्वस्थ और हमेशा मजबूत बना रहता है। अब हम जानेंगे आंवला जूस कैसे बनाएं। इसके लिए सबसे पहले आप पाँच से दस आंवलों को धो लें ताकि वे स्वच्छ हो। उसके बाद अब सब आंवलों को काट ले और उनके बीजों को अलग निकाल दे। उसके बाद अब आंवले के टुकड़ों को मिक्सर या अगर आपके पास ब्लेंडर है तो उसमें ब्लेंडर में डालें और पीस ले। उसके बाद यह पीसे हुए आंवलों को एक साफ कपड़े के ऊपर रख के उसका जूस निकाल ले। जैसा कि आपको पता है, यह जूस पीने में ज़्यादा टेस्टी नहीं होता है, लेकिन यह सेहत के लिए जादू से कम नहीं होता है। इसलिए अगर आपको आंवला जूस का टेस्ट पसंद नहीं है तो थोड़ी थोड़ी सिप लेकर उसे पिए, क्योंकि इसे पीने के थोड़ी देर बाद अंत में यह मीठा स्वाद देता है। साथ ही आप आंवला जूस को विभिन्न तरीकों से पी सकते हैं और यह स्वादिष्ट भी होता है। साथ ही यह आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में भी मददपूर्ण है। इसके बाद अब हम जानेंगे आंवला जूस की मात्रा। आंवला जूस की मात्रा की बात करें तो शुरुआत में आप 100 टू 150 ml आंवला जूस रोजाना खाली पेट पी सकते हैं। वैसे देखा जाए तो खाली पेट आंवला जूस पीने के कई फायदे होते हैं। यहाँ आपको उनमें से छह महत्वपूर्ण फायदे बताता हूँ, जिसमें नंबर वन इज इम्यूनिटी में सुधार। आंवले का जूस यानी gooseberry जूस पीने से आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, क्योंकि आंवले के जूस में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होती है। इससे आपका शरीर संक्रामित बीमारियों से दूर रहता है और इसी के साथ इससे आपके वजन घटाने में भी मदद मिलती है, क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा अच्छी होती है, जिससे चर्बी कम करने में भी मदद मिलती है। इसके बाद नेक्स्ट बेनिफिट की बात करें तो पाचन को सुधारता है। खाली पेट आंवला जूस पीने से पाचन तंत्र में सुधार आता है। यह जूस पीने से संबंधित समस्याओं को दूर करने में भी मदद मिलती है, जैसे कि गैस, कब्ज और पेट की समस्याएं आदि। साथ ही यह त्वचा के लिए भी लाभकारी है। आंवला जूस में विटामिन सी के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, जो त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाने में मदद करते हैं। खाली पेट इसे पीने से स्किन हेल्थ में काफ़ी सुधार आता है। इसके साथ ही यह वजन नियंत्रण में भी सहायक होता है। आंवला जूस पीने से वजन नियंत्रण करने में मदद मिलती है। यह जूस मधुमेह को नियंत्रित करने में भी सहायक होता है और वजन को कम करने में सहायता पहुंचाता है। उसके साथ ही यह मस्तिष्क और आपके दिल के लिए भी फायदेमंद है। खाली पेट आंवला जूस पीने से आपके मस्तिष्क और आपके दिल की सेहत में सुधार आता है। यह हृदय रोगों को रोकने में मदद करता है और दिमागी क्षमता को बढ़ाता है। साथ ही यह आंखों की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। इस जूस को पीने से आंखों को बहुत फायदा मिलता है। इसमें विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी और विटामिन ई भी होता है, जो आंखों की सेहत के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। जिनकी आईसाइट वीक होती है उन्हें तो इसका जरूर सेवन करना चाहिए। यह आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। इससे हाई ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल किया जा सकता है।
अब हम नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन के आंवला पर किए गए रिसर्च पर बात करेंगे। आंवला जूस एक लाभकारी पौष्टिक पदार्थ है जो सेहत के लिए उपयोगी होता है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर होते हैं जो रोगों से लड़ने में सहायक होते हैं। यह पाचन को सुधारता है, त्वचा को निखारता है, वजन नियंत्रण भी करता है, चिकित्सा में भी मदद करता है और ताकत और ऊर्जा भी प्रदान करता है। अन्य लाभ में यह इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और सामान्य स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। एंड फाइनली दोस्तों, इस तरह खाली पेट आंवला जूस पीने के कई फायदे होते हैं। यह न सिर्फ आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है बल्कि आपके दिन को भी स्वस्थ और एक्टिव ढंग से शुरू करता है। एंड फाइनली दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप मेरे इस चैनल पर जो हमारा वीडियो देख रहे हैं उस चैनल के सभी हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आपको फ्री में देखने के लिए आपको सब्सक्राइब बटन और साथ ही बेल आइकॉन वाला बटन दबाना जरूरी है, जिससे आपके मोबाइल या टीवी स्क्रीन पर मेरे सभी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे और आपको सेपरेटली वीडियोस देखने के लिए सर्च ऑप्शन में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए ऐसे ही एक हेल्थ रिलेटेड नए वीडियो में जल्द मिलेंगे। Till then take care, bye bye.